हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS हिंदी में। मेरा नाम है Atul Jain. जैसा कि आप जानते हैं कि अभी nobel पुरस्कार का सप्ताह चल रहा है और अलग-अलग nobel पुरस्कारों की घोषणा रोजाना की जा रही है, तो उसमें आज बारी है साहित्य के nobel पुरस्कार की। आप सभी जानते हैं कि जनरल साइंसेस के जो nobel पुरस्कार होते हैं, फिजियोलॉजी का, फिजिक्स का और केमिस्ट्री का, ये मैं आपको पिछले तीन दिनों में लगातार पढ़ा चुका हूं। तो आज बारी आती है साहित्य के nobel पुरस्कार की और अभी-अभी अब से कुछ पंद्रह मिनट पहले nobel समिति ने साहित्य के nobel पुरस्कार की घोषणा कर दी है और इस बार साहित्य का nobel पुरस्कार जो मिला है, यह मिला है दक्षिण कोरिया की लेखिका हान कांग को। तो दक्षिण कोरिया की लेखिका हैं, सियोल में रहती हैं और इनको इस बार साहित्य का दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड जो है वो दिया गया है। कौन है हान कांग, क्या वो लिखती हैं, किस तरह की चीजें लिखती हैं और उन्हें क्यों यह अवार्ड दिया गया है, क्या nobel समिति ने कहा है उनके अवार्ड जीतने के बारे में, इस बारे में आपको अगले पांच मिनट में बता दूंगा। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस तीनों वर्षों का जो P two I बैच है, पच्चीस और छब्बीस का बैच कल से शुरू हो रहा है, सत्ताईस का बैच आठ तारीख से शुरू हो रहा है। सारे बैच शाम छह बजे वाले हैं। AJLIVE कोड लगाकर आप इस बैच, इन बैचेस से तुरंत जुड़ सकते हैं। याद रखिए सभी बैचेस में आपको रोज तीन घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, प्री और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का रोज समाधान मिलेगा, प्री मेंस की टेस्ट सीरीज मिलेगी, अट्ठारह किताबें आपके घर पहुंचेंगी और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए हम आपको दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ पूरी तरह से निःशुल्क होगा। तो जो भी, जिस भी वर्ष आप एग्जाम दे रहे हैं वो हमारी वेबसाइट या ऐप पर जाइए, वो वर्ष सेलेक्ट कीजिए, AJLIVE प्रोमो कोड लगाइए और उस बैच से जुड़ जाइए। चलिए अब बात करते हैं इस वर्ष के पुरस्कारों की। तो जैसा कि आपको मैंने बताया था कि हम अ, सात, आठ, नौ तारीख को, अ, फि-, अ, फिजियोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के nobel prize की चर्चा कर चुके हैं। तो आज बारी आती है साहित्य के nobel पुरस्कार की। कल आपको मैं बताऊंगा कि शांति का nobel पुरस्कार किसे मिला और सोमवार को आपको बताऊंगा कि अर्थशास्त्र का nobel पुरस्कार किसको दिया गया है। तो साहित्य का दो हज़ार चौबीस का साहित्य का nobel पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया है? साहित्य का nobel पुरस्कार एक महिला को दिया गया है, एक महिला लेखिका जो है उनको दिया गया है। साहित्य का nobel जो है किनको मिला है? हान कांग नाम की एक महिला है। हान कांग जो है ये कहां की हैं? ये दक्षिण कोरिया की हैं, साउथ कोरिया की ये हैं।
और ये सियोल में रहती हैं, जो वहां की राजधानी है, सियोल में रहती हैं। सियोल के ही एक विश्वविद्यालय में पढ़ाती भी हैं ये। तो हान कांग जी जो हैं, इनको इस वर्ष का साहित्य का nobel पुरस्कार दिया गया है। आ, nobel समिति ने अपने जो इनका साइटेशन दिया जाता है, याद रखिए, देखिए nobel पुरस्कार जो होते हैं साहित्य में वो आमतौर पे किसी एक किताब के लिए नहीं दिए जाते। जैसे बुकर prize जो होता है वो किताब को मिलता है, इस बात को याद रखिएगा। बुकर prize और nobel prize में यह फर्क है। बुकर prize आपको किसी एक पुस्तक के लिए मिलता है कि भाई मेरी लिखी इस किताब के लिए बुकर prize मिला। जैसे अरुंधति रॉय को the God of small things के लिए बुकर prize मिला, अरविंद अडीगा को व्हाइट टाइगर के लिए बुकर prize मिला। nobel पुरस्कार कई बार आपके लेखन के क्षेत्र में सामान्य कंट्रीब्यूशन को देखते हुए दिया जाता है, किसी एक पुस्तक विशेष को अक्सर यह नहीं दिया जाता। ठीक है, पिछले कुछ वर्षों से अगर आप देखेंगे तो लेखकों के सामान्य कंट्रीब्यूशन को यह दिया जा रहा है, यह पुस्तकों को नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसे ही हान कांग जी के बारे में जो nobel समिति है उसने क्या कहा है कि मानव के ऐतिहासिक कष्ट और जीवन की क्षणभंगुरता पर, तो मानव का जो एक ऐतिहासिक कष्ट रहा है कि मनुष्य जो है उसका ऐतिहासिक कष्ट, मनुष्य का ऐतिहासिक कष्ट और जीवन की क्षणभंगुरता, कि भाई जीवन जो है उसका कोई भरोसा नहीं है, जीवन की क्षणभंगुरता पर इन्होंने बहुत ही शक्तिशाली काव्यात्मक गद्य लिखा है। ये कविताएं नहीं लिखती हैं, गद्य लिखती हैं, तो इस पर इन्होंने शक्तिशाली काव्यात्मक गद्य लिखा है। ये बात जो है, ये बात nobel समिति ने कही है इनके बारे में कि काव्यात्मक गद्य जो इनका है वो बहुत ही शक्तिशाली है और उसका सम्मान करते हुए हान कांग को इस वर्ष का साहित्य का nobel पुरस्कार दिया जा रहा है। हान कांग जो हैं ये चौवन वर्ष की हैं, जैसा आपको मैंने बताया इनकी आयु चौवन वर्ष है, जो कि आप देखेंगे तो भाई काफी युवा भी हैं अभी। चौवन वर्ष जो है लेखकों के लिए कोई बहुत ज्यादा आयु नहीं है, बहुत बड़ी उपलब्धि है। चौवन वर्ष की आयु में इतना बड़ा सम्मान प्राप्त कर लेना बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसके अलावा ऐसा नहीं है कि पहली बार इनको जाना माना गया है। सन 2016 में इनकी एक पुस्तक थी द वेजिटेरियन। अब देखिए यहां पर भी आपको एक चीज बताऊंगा, उसको ध्यान रखिएगा। द वेजिटेरियन नाम की एक पुस्तक थी जिसके लिए इनको बुकर पुरस्कार भी दिया गया, जिसके लिए इनको बुकर पुरस्कार दिया गया, द मैन बुकर prize, जो बुकर पुरस्कार होता है वो इनको प्रदान किया गया 2016 में। हालांकि द वेजिटेरियन नाम की जो ये किताब थी ये हान कांग ने 2000 कब लिखी थी, सात में या नौ में, दो मतलब इसके कुछ 2009 में ही, 2007 में ही इन्होंने ये किताब लिख ली थी। अगर आप हान कांग का प्रोफाइल देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो पुस्तक थी, इस पुस्तक को ये काफी पहले ही लिख चुकी थी, लेकिन चूंकि बुकर prize उसके अंग्रेजी अनुवाद को दिया जाता है तो उसका अंग्रेजी अनुवाद चूंकि 2016 में आया, इसलिए द वेजिटेरियन जो ये किताब है इसके लिए वो मैन बुकर प्राइज भी जीत चुकी हैं, जो कि साहित्य की दुनिया का एक और बड़ा प्रतिष्ठित अवार्ड माना जाता है। ठीक है, अपनी पहली किताब उन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में लिखी थी, काफी समय से लिख रही हैं, आप समझ सकते हैं आप भाई अब ये चौवन साल की हैं तो उन्नीस सौ पचानवे में मात्र 25 वर्षीय ये रही होंगी। उस उम्र में भाई इन्होंने अपनी पहली किताब लिखी थी, उन्नीस सौ पच-, क्षमा कीजिएगा, उन्नीस सौ पचानवे में इनकी पहली किताब आई थी। पहली किताब का नाम था अ लव ऑफ येओसू। याद रखिएगा ये कोरियन भाषा में लिखती हैं और इनकी किताबों के ये अनुवाद हैं, जो भी मैं आपको बता रहा हूं अंग्रेजी में इनका अनुवाद किया गया है। अ लव ऑफ येओसू नाम की इन्होंने एक किताब लिखी थी, जो इनकी पुस्तक जो थी ये आ, ये जो है उनकी आ, ये उनकी पुस्तक जो थी ये उन्नीस सौ पचानवे में आई थी और लेटेस्ट पुस्तक जो है उनकी वो 2021 में आई थी। 2021 में उन्होंने अपनी आखिरी किताब लिखी थी अभी तक का जो डेटा है उसके हिसाब से, जिसका नाम था don't say goodbye. Don't say goodbye उनकी लेटेस्ट पुस्तक है। इस बीच में तकरीबन 30 किताबें ये लिख चुकी हैं, तो काफी सारी किताबें लिख चुकी हैं। द वेजिटेरियन के लिए उनको मैन बुकर प्राइज भी मिला है और इसके साथ ही ये आ, आ, nobel पुरस्कार जीतने वाली, साहित्य के लिए nobel पुरस्कार जीतने वाली पहली एशियन महिला बन गई हैं। इसके पहले महिलाओं को साहित्य का nobel मिला है, लेकिन साहित्य का nobel इसके पहले किसी भी एशिया की महिला को नहीं मिला। साहित्य के nobel को जीतने वाली ये पहली एशियाई महिला बन गई हैं। तो बहुत बड़ी उपलब्धि है ये, पहली एशियाई महिला हैं हान या आप हान कांग जो हैं, और इनको nobel पुरस्कार से नवाजा गया है। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। आ, बाकी जो nobel पुरस्कार की सीरीज में मैं कल फिर आपके सामने आऊंगा शांति के nobel पुरस्कार के बारे में बात करने। तब तक के लिए जो जानकारी आपको nobel पुरस्कार के बारे में दे रहा हूं उसको आप बटोर के रखिए, पकड़ के रखिए, परीक्षाओं में उपयोगी हो सकती है। ठीक है, चलिए अभी के लिए इतना ही। जाते जाते एक बार फिर बता दूं कि भाई हमारा 2025, 26, 27 तीनों वर्षों का P2I बैच जो है 25 और 26 का कल से शुरू हो रहा है, 27 का 8 तारीख से शुरू हो चुका है। नहीं जुड़े हैं तो AJLIVE कोड लगाकर तुरंत जुड़ जाइए, देर बहुत खतरनाक हो सकती है। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।